नेत्र के लिए शिव महा कुरान की खथा गरेए माराद भगवान शंकर का जो शिवलिंग है और शंकर भगवान के शिवलिंग के सम्मुक में उत्तर के भाग में जो जल बहता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है जिसका नाम हमने पहले भी कहा अशुक सुंदरी सुक सुंदरी का जहां से पानी भेता है उसके बीच में जो क्लाइन वह सुंदरी का इस्थान वह ध्यान से सुनना मारा एक घथा और आभी तक साई पर यह क्रम मिला भी नहीं होगा करम आजवंणित किया शंकर जी की जो बेटी का सुन्लाई जी के बेटी का मद्यबाद में तो यहां बेठे हो तो पीछे का जो शिवलिंग का भाग है इस पर आपको चंदन का लेपन करना है इस पीला चंदन होता है और एक लाल चंदन होता है लाल चंदन कभी आप किराने वाले की दुखान पर जाएंगे तो वहाँ से हो जाएगा आपको जो लेपन करना है वो लाल चंदन का लेपन आपको पहले वी कथा में बताया कि शंकर भजवान को कुंकू नहीं चड़ताउ रोलीनहीं चड़ताउ य क्योंकि बाबा को अगर च कर हाट कश्वर महादेव का नाम लेकर बिंदी को लगाना है लगाने के बाद उसी बिंदी को आपको कर तौड दोरी में ऐसे कितनी लगे कि ट्राजरा सहेध लगेगा उसको छोटी सी करणी में लेकर अंतर शाम के समयत पर प्रदोश्थ-काल के अंतर्गर प्रदोशकाल किसको कहा गया सूर्य अस्ट जब हता है सूर्य अस्थ के समय से एक सवा घंटे का समय बन्रिप किया गया तो उस समय पर नेनों में उसको चणतना लगाना है और ऊपस कि और देखना है लगब लगब एक मिनिट देख लिया देड़ मिनिट देख लिया बहुत दो उतना बहुत है का जल जेसा लागा है एक के बिद इन चंदन लगाया है उस चंदन पून कर लाना है और आखों के नीचे भाग माई आथ उसको समर्पित करना है यह दो तीन चीजगों में कामाता है एक नेत्र की जोती बढ़ाने के लिए जו चiasm वले नंबर हैं उसको उतारने के लिए दूसरा नेत्र के नीचे जो काला पना जाता है उसको मिटाने के लिए इसका प्रयोंग कर आता है तो उससे भी नारी की जो रजोधर्म से जुड़े हुए प्रॉबलम होती है उसमें भी उसको अंतर जाता है तो हाट पेश्वर महा दे हो और दूसरा जम के बोलिया है इसका इस्मर्ण आपको करना है वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में स्री सिवाय नमस्तुभ्यम चलूर लिखें आप हमारे साथ जुड़े रहें हम आपके लिए समय समय पर गुरुची द्वारा बताएगे ऐसे ही महत्पूं उपाय लेकर आते र लाएब लिखेंगे लिगरी ज दोतो अशेंटेंज पर लिखेंगे लिखेंश आते र्ही मातोषने को लाइब करेंज म्नूं मेंट ठसक्पषर रख करेंगे